नाउ अब मैं आप लोगों को बता रही हूँ shape and patterns of bacteria. Bacteria में पाई जाने वाली जो सेल वॉल हो, होती है वही bacteria की जो shape है या आकृति है उसका निर्धारण करती है। सामान्यतः bacteria जो है वो कोकस हो सकते हैं, कोकस टाइप के होते हैं, बेसिलस टाइप के होते हैं, स्पिरिलियम होते हैं, नाशपाती के जैसे बैक्टीरिया टाइप हो सकते हैं, सल्फोबोलस होते हैं एंड प्लियोमॉर्फिक होते हैं। मीन्स वो अपनी जो shape एंड साइज जो है वो उसको बदलते रहते हैं। नाउ जीवाणुओं या bacteria में जो सेल वॉल का पैटर्न है वो उनके डिवीजन के पश्चात जो सेल्स की जो आसन आसंजकता होती है, जो सेल का एडेशन होता है, जो सेल के चिपकने के तरीका होता है, उसके ऊपर उनके सेल का पैटर्न, बैक्टीरियल सेल का पैटर्न जो है वो डिपेंड करता है। तो bacteria के अलग-अलग प्रकार के सेल्स का पैटर्न जो है वो अलग तरह का होता है। मेनली तीन तरह के बैक्टीरियाज हैं, एक तो स्फेरिकल bacteria है, दूसरा शलाका रेड रॉड shape bacteria है और तीसरे हैं स्पाइरल bacteria. इसके अलावा अन्य प्रतिरूप भी bacteria के पाए जाते हैं। तो सबसे पहले सल्फ गोलाकार bacteria, स्फेरिकल bacteria जो हैं, ये bacteria कोकस या कोकाई भी इनको हम कहते हैं। इनका साइज जो है वो 0.55 माइक्रोन से लेकर 1 माइक्रोन तक होता है। एक से अधिक गोलाकार कोशिकाएं एक साथ होने पर इनका नामकरण किया जाता है। तो डिप्लोकोकस bacteria, इसमें जो सेल्स हैं वो एक ही प्लेन में डिवाइड होती हैं और स्थायी रूप से एक दूसरे से जुड़ी होती हैं, तब हमको इसको डिप्लोकोकस bacteria कहते हैं। लेकिन यही कोशिकाएं जो एक ही तल में डिवीजन होती रहती हैं और सभी कोशिकाएं जब एक ही लाइन में माला की तरह से जुड़ जाती हैं तब हम इनको स्ट्रेप्टोकोकस bacteria कहते हैं। जब कोई एक bacteria की सेल जो है दो तलों में, हॉरिजॉन्टल भी और वर्टिकल भी, दो तलों में विभाजित होती है तो इस तरह से चार कोशिकाओं का समूह बनता है जिसको कि हम टेट्राड कहते हैं। एंड सार्सिना bacteria, जब ये प्लेन जो है तीन बार सेल इस तरह से विभाजित होती है तो जो आठ सेल्स का समूह हो जा, बन जाता है, इसको सार्सिना कहा जाता है। एंड जब सेल्स जो है bacteria सेल्स जो हैं वो अनियमित रूप से तीन तलों में विभाजित होती रहती हैं और एक अंगूर के गुच्छे के समान में अरेंज हो जाती हैं, तो इस तरह से इसको स्टेफाइलोकोकस bacteria जो है वो इनको कहा जाता है। नाउ दूसरी तरह की bacteria है स्पाइरिलियम या rod shape bacteria. Rod shape bacteria को बैसिलस या बेसिलाई भी इनको कहा जाता है। तो बेसिलस ये सामान्यतः फ्री लिविंग है, फ्री अवस्था में पाए जाते हैं और इनका जो साइज है वन माइक्रोन से लेकर के थ्री माइक्रोन तक इनका साइज होता है। इनकी जो shape है वो शलाका आकार की होती है और इनकी संख्या के आधार पर इनका नामकरण किया गया है। यदि कोई बेसिलस सिंगल रहता है तो उसको मोनोबैसिलस कहा जाता है। जब दो bacteria आपस में एक दूसरे से आसंजित हो जाते हैं तो इनको डिप्लोबैसिलस कहा जाता है। और जब एक साथ कई सारे bacteria आपस में एक रेखीय श्रृंखला के रूप में जुड़ते जाते हैं तब इनको स्ट्रेप्टोबैसिलस कहा जाता है। और जब ये कोशिकाएं अंडाकार होती हैं और वो एक दूसरे से आपस में जुड़ जाती हैं तो मीन्स उनके अंदर कोई जो उनका जो जुड़ने की जगह वो भी खत्म हो जाती है, तो इनको कोकोबैसिलस कहते हैं। नेक्स्ट है स्पाइरल bacteria. स्पाइरल bacteria तीन तरह के Vibrio and spirochaetes and spiral bacteria जो है इनको कहा जाता है। विब्रियो कॉलेरा में पाया जाने वाला विब्रियो bacteria होता है जिसका साइज जो है 1.5, 1 से ले वन से लेकर के 5 माइक्रोन तक इसका होता है। इनका जो नामकरण है, विब्रियो bacteria का जो नामकरण है, इनका नामकरण इनकी जो वाइब्रेटरी मूवमेंट्स होते हैं उसके आधार पर इनका नामकरण किया जाता है। बेलनाकार होते हैं और इनका एक सिरा वक्रित होता है। Now spirochaetes bacteria, ये bacteria जो है हेयर लाइक होते हैं, कुंडली प्रकार के होते हैं। ये bacteria किसी फ्लूइड में जैसे मूवमेंट्स होते हैं, तरल में जैसे मूवमेंट होते हैं, उस तरह के bacteria इसको कहते हैं। ट्रिपोन ट्रिपेनिमा पेलिसिडम जो bacteria है वो स्पाइरोकीट bacteria होता है। स्पाइरल bacteria, ये bacterial स्पाइरल होते हैं और इनका जो साइज है फाइव टू टेन माइक्रोन तक इनका साइज होता है। स्पिरिलियम वॉलिटेंट्स जो bacteria होते हैं वो स्पाइरल टाइप के होते हैं। Now other forms of bacteria, pleomorphic bacteria, ऐसे bacteria जिनके अंदर सेल वॉल नहीं पाई जाती है उनको प्लियोमॉर्फिक कहते हैं। मीन्स यदि सेल वॉल नहीं पाई जाती है तो इनकी कोई आकृति एक निश्चित नहीं होती है, इसलिए इन्हें स्फीरोब्लास्ट या प्रोटोप्लास्ट भी कहते हैं। एक ही जाति के विभिन्न प्रतिरूप उपस्थित होने की वजह से इनको प्लियोमॉर्फिक कहा जाता है। जैसे कि राइजोबियम है, माइकोप्लाज्मा है, ये प्लियोमॉर्फिक होते हैं। ट्राइकोम्स, ऐसे इनमें जो सेल्स हैं वो एक ही तल में विभाजित होती हैं और दो सेल्स के मध्य जो संपर्क एडहेसन एरिया जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। तो सेप्रोस्प्रियम ट्राइकोम्स में है। पैलिसेड ऐसे माचिस की तीली जैसे में के अंदर जैसे माचिस की तीलियां व्यवस्थित रहती हैं एक माचिस के डिब्बे में, वैसे ही जो पैलिसेड bacteria है वो एक दूसरे से पार्श्व से उपस्थित रहते हैं। तो इस तरह के bacteria को कॉर्नी बैक्टीरियम डिफ्थीरिया कहते हैं। हाइफी bacteria कुछ माइक्रोब्स में पतली भित्ति वाली मल्टी सेल्यूलर ब्रांच फाइबर पाए जाते हैं जिनको कि हाइफी कहते हैं और ये हाइफी आपस में मिलकर के माइसीलियम कहलाते हैं। स्पर्जिलस है, पेनिसिलियम है, ये हाइफी टाइप bacteria होते हैं। स्टेला एक ये तरंग जीवाणु जो है तरंग ताराकृति के होते हैं। ऑर्क्यूला ये जीवाणु चतुर्भुजाकार आकृति के होते हैं, स्क्वायर shape जो होते हैं एंड सलाइन वाटर के अंदर पाए जाते हैं और इन्हें हेलोफिलिक bacteria भी कहते हैं, हेलो बैक्टीरियम भी इनको कहा जाता है। इसके अलावा स्टॉक्ड bacteria पाए जाते हैं, जो कि स्टॉक्ड bacteria हैं, ये कोशिकीय संवृत bacteria होते हैं। इन जो स्टॉक है वो सेल का ही एक पार्ट जो है वो इनके अंदर पाया जाता है। कोलोबैक्टर जैसे कि एग्जाम्पल है। बडिंग जो bacteria है, मुकुलन करने वाले bacteria, ये राउंड shape के होते हैं, जिनमें एक नलिका फूल करके एक अलग से फूल जाती है, जो कि एक नई गोलाकार आकृति को जन्म देती है। तो इसको रोडोमाइक्रोबियम bacteria भी इसको हम कहते हैं। Thank you.